पठान फिल्म विवादों में घिरी हुई है। शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण की फिल्म पठान का गाना बेशर्म रंग का विरोध हो रहा है। अभिनेत्री की वेशभूषा और भगवा रंग को लेकर बवाल मचा हुआ है। दरअसल फिल्म के बेशरम रंग गाने में एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण के भगवा रंग के ड्रेस को लेकर बीजेपी और हिंदूवादी संगठनों ने आपत्ति जताई है। इनका कहना है कि भगवा रंग के ड्रेस को बेशरम रंग बताकर हिंदुओं की भावनाओं को ठेस पहुंचाई गई है। अब इस विवाद में ममता बनर्जी की तृणमूल कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के नेता आमने सामने हो गए हैं, जिसमें केंद्रीय मंत्री और भाजपा नेता स्मृति ईरानी और भगवा रंग को लेकर तंज कसा गया है। दरअसल टीएमसी नेता रिजू दत्ता ने स्मृति ईरानी को एक वीडियो शेयर किया है। उन्होंने मिस इंडिया ब्यूटी पेजेंट उन्नीस सौ अट्ठानवे का वीडियो शेयर किया है, जिसमें स्मृति ईरानी भी भगवा रंग के कपड़ों में नजर आ रही हैं। रिजू दत्ता ने वीडियो पोस्ट करते हुए लिखा, बॉयकॉट स्क्वाड के नफरत फैलाने वाले जो फिल्म में भगवा रंग के परिधान पर शाहरुख खान का बहिष्कार कर रहे हैं, उन्हें स्मृति ईरानी का भी बहिष्कार करना चाहिए। लेकिन वो केंद्रीय कैबिनेट मंत्री हैं, उन पर कार्रवाई क्यों नहीं? क्या भगवा रंग भाजपा की निजी जायदाद है? इसके लिए इन्हें किसने हक दिया है? अगर वो दीपिका पादुकोण जैसी औरतों को भगवा रंग में अपनी पसंद के कपड़े पहनने के लिए गाली दे रहे हैं, तो उन्हें ये भी देखना चाहिए कि उनकी मंत्री ने भी ऐसा किया था। दत्ता ने अपने दूसरे ट्वीट में लिखा, मैं साफ कर देना चाहता हूं कि मुझे स्मृति ईरानी के ड्रेस से कोई दिक्कत नहीं है, जिसे उन्होंने मिस इंडिया ब्यूटी पेजेंट उन्नीस सौ अट्ठानवे में पहना था।